इस वीडियो में आपको अम्ब्रेला कट स्लीव के बारे में बता रही हूँ। कि मैंने एक कपड़ा ले लिया है और साइज़ बता देती हूँ। ये डबल फोल्ड कर लिया है मैंने, दोनों स्लीव के लिए है। इसकी चौड़ाई साढ़े बारह इंच है और लंबाई भी साढ़े बारह इंच चौकोर पीस है। तो ये डबल फोल्ड है, दोनों स्लीव के लिए है। अभी हम इसको इस तरीके से क्रॉस में फोल्ड कर देंगे। तिकोने में मैंने फोल्ड कर लिया है, एक कोने से दूसरे कोने पे। जिस तरीके से हम अम्ब्रेला कट कट करते हैं सेम उसी तरीके से। अभी हम यहाँ पे देखिए जो तिकोना है यहाँ पे इस तरीके से हम ढाई इंच पे एक मार्किंग कर देंगे कोने से। ढाई इंच की जो मार्किंग की है यहाँ के बाद अभी नीचे से हम इसकी शेप देने वाले हैं। देखिए मैंने यहाँ पे 4.5 इंच ले लिया है और यहाँ से इस तरीके से इसकी शेप देंगे। और ये मैं 32 की कुर्ती में लगा रही हूँ क्योंकि अम्ब्रेला कट है तो ये फैल जाता है, तो इस तरीके से इसकी शेप दे देंगे। अभी यहाँ से हम इस तरीके से मेजरमेंट लेते हैं। देखिए यहाँ से हम 9.5 इंच की लंबाई ले रहे हैं। इस तरीके से वहाँ से उसी तरीके से टेप को घुमाते जाएंगे और अभी इसकी शेप दे देंगे। और इसकी शेप देखिए यहाँ तक ये जो साइड का पार्ट है हमारा इस तरीके। तो जो ये नीचे मोहरी जो आएगी ये इस तरीके का घेर आएगा, ये हमारी साइड फिटिंग हो जाएगी और ये पार्ट हमारा आर्म होल में अटैच हो जाएगा। अब इसकी Cutting कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से इसकी शेप आएगी। अगर जब आप आर्म होल में इसको जॉइंट करते हैं, अगर थोड़ा सा कम पड़ता है तो आप यहाँ से इसको बढ़ा सकते हैं, अगर कम नहीं पड़ रहा है तो सेम इसको स्टिच कर देंगे। और जो नीचे वाला पार्ट है, जैसे दो स्लीव है तो इसको भी अलग कर देते हैं एक स्लीव को। तो देखिए दो स्लीव हो गई हैं। नीचे आप चाहें तो नीचे मोहरी में देखिए ये इसकी मोहरी है, यहाँ पे आप अगर पीको मशीन नहीं है तो ये नॉर्मल स्टिच भी डाल सकते हैं। अगर पी, पीको मशीन है तो आप यहाँ पे पीको भी कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे मोहरी में पीको कर लेते हैं। जैसे मैंने बताया अगर आपके पास पीको मशीन नहीं है तो आप इसमें नॉर्मल स्टिच भी डाल सकते हैं। अगर नॉर्मल स्टिच डालनी है तो इस तरीके से आपको फोल्ड करके सिलाई डाल देनी है। मैं इसमें पीको कर रही हूँ तो यहाँ से स्टार्टिंग से इस तरीके से फोल्ड कर दूँगी। तो देखिए इसमें ज़्यादा मार्जिन नहीं लेना है क्योंकि मोहरी तो एकदम लूज रहेगी। यहाँ पे भी हमने कम मार्जिन ही लिया है, तो जैसे नॉर्मल स्टिच डालते हैं वैसे ही डाल देंगे। देखिए मैंने इसकी साइड फिटिंग कर दी है। अभी जैसे कि इसकी आधा इंच हमको एक्स्ट्रा Cutting करनी है तो इसको सीधा कर लेते हैं स्लिप। एक पार्ट में हम आधा इंच एक्स्ट्रा Cutting कर देते हैं, तो सेम ड्राफ्ट रख के दूसरा पार्ट भी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से हम इस तरीके से आधा इंच की शेप दे देंगे।
इस तरीके से आएगा। सेम दूसरे पार्ट में भी कर लूँगी। अभी इसको उल्टा कर देते तो देखिए ये हमारा राइट साइड का है, तो इसको राइट साइड में अटैच करते हैं। इसको उल्टा कर लेंगे क्योंकि हम इसको राउंड में स्टिच करने वाले हैं। और देखिए ये मैंने कुर्ती ली है, जैसे मैंने बताया ये कुर्ती मैंने स्टिच कर ली है, राउंड में स्टिच करूँगी। तो इसको भी कुर्ती को मैं यहाँ पे इस तरीके से आर्म होल को उल्टा रख लेती हूँ और इस आर्म होल को भी ले लेंगे हम। तो इन दोनों पार्टों को इस तरीके से स्टिच करेंगे। ये आर्म होल दोनों के यहाँ पे आ जानी चाहिए और फिर इसको राउंड में स्टिच कर। तो देखिए ये मैंने पूरे राउंड में स्टिच कर दिए। देखिए यहाँ पे देखिए कितना अच्छी फिनिशिंग आ रही है। और ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे हमारे ये पूरा घेर आ रहा है मोहरे की तरफ और यहाँ पे एकदम फिटिंग आएगी, तो काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। तो आप इस आसान तरीके से ये अम्ब्रेला कट स्लीव बना सकते हैं कुर्ती या ब्लाउज के लिए।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.